देखे इतना तो सब कोई जानते होई गया कि सबसे पहला क्या होगा एका पावर सेवेन अज सबसे लास्ट वला क्या होगा इतना तो सब लोग को पता है कि पहला यह होगा अंतिम यह होगा अब आगे का टर्म देखे कैसे लिखा जाता है पहले लिखिएगा साथ ठीक है आएक का पावर एक को घटाते चलिएगा पहले क्या लिखिएगा साथ फिर से सुनिए पहले लिखिएगा साथ आएक से भाग दीजिए कितना साथ है या छोड़िए यहां लिखिएगा साथ है इसका पावर एक को घटा दीजिए ठीक है अभी एक बार और लिखेंगे, दो बार लिखेंगे, तब समझेगा, अब क्या करना है, कि हमेशा यह दोनों को गुना करते चलना है, बोलिए, 42, अब पहला बार एक से भाग दिये थे, अब दो से भाग दिजिए, कितना, 21, आए का पावर फिर घटाईए, चलिए, फिर यह दोनों कितना से भाग दिया जाए, आरे, पहला बार कितना से दिये थे, एक से, फिर कितना से, दो से, फिर तीन से, अब कितना से, चार से, तो यह दोनों को गुना करीगा, तो 35 गुना 4 भाग कितना से देना है, तो कितना बच जाएगा, 35, आए का पावर, 3, चलिए, आगला स्टे में फिरह दोनों को गुणा करीगा तो पैंटीश मुना तीन अब घैब ऐ हक ना से अब पांसे तो पुले को यहाँ अरे पांसए क्टैगा के वार सात गुना थिनी कितना है किस एक न इपकावर तो चलिए फिर गुना करिए दोनों गुना करिएगा न जब 42 अब कितना से 6 से तो अब कितना 7A और अब तो यह एक का पावर 0 हो जाएगा यह फिर गुना करिए कितना साथ साथ में साथ से भाग दीजिएगा एक आनि लास्ट टर्म क्या आजाएगा अब रुख जाएए रुख जाएए अब इसके बाद A का पावर क्या आजाएगा 0 तो A का पावर 0 का मान 1 यानि यह अब समाप्त हो गया अब B को क्या करना है कि A को बढ़ाते चलना है यहां से सुरू होगा B का पावर 1, B का पावर 2, B का पावर 3, B का पावर 4, B का पावर 5, वी का पावर छोग लास्ट में बी का पावर हमेशा है जोखफ्ल, जो है साथ होना चाहिए यह की दे के साथ रूज़ा है यह को जोड़िये, यह तो रूले को जोड़िये, हर ज्यगा पावर कितना होना चाहिए, साथ होना चाहिए तो अब अगला बार देखिए A पलस B का पावर क्या लिखते हैं 10 भूलिए पहला टर्म A का पावर 10 अब यहाँ पर 10 लिखिए A का पावर 9 A B का पावर होवान फिरी दोनों को गुना करिए 90 अब 2 से भाग दीजिए 45 A का पावर 8 A B का पावर 2 अभी दोनों को गुना करिए 45 गुना 8 कितना से भाग देना है 3 से तो बोलिए कितना 120 A A का पावर 7 A B का पावर 3 चलिए फिर 7 गुना कितना 120 अब भाग कितना से देना है 4 से तो इसमें 4 से भाग दीजिए 30 गुना 7 बोलिए 210 अब A का पावर 6 अब B का पावर 4 फिरी दोनों को गुना करीगा तो 210 गुना कितना 6 भाग कितना से 5 से तब 5 से इक कटेगा 42 बार 42 गुना 5 210 होता है तो 42 गुना 6 बोलिए अब A का पावर 5 अब B का पावर 5 फिरी दोनों का गुना करीगा भाग कितना से 6 से तब 6 से 42 बार तो 42 गुना 5 कितना 210 अब A का पावर 4 न अब B का पावर 6 फिरी दोनों को गुना करीगा भाग कितना से 7 से ती दोनों के गुना करीगा भाग कितना से 7 से कि इतना 120 अरे साथ से इसमें भाग के वार तीस गुना चार 120 एक सो बीस आए का पावर तीन अभी का पावर साथ चलिए फिर ही दोनों का गुननफल बोलिए गुना नहीं करना है भाग कितना से देना ही बोलिए आठ से, ताठ से इक के बार पंदरग उना तीन, पैतालीस आई पीछे वाला टर्म रिपीट होते चलता है देखिए यहाँ देखिए रिपीट हो जाता है यह कहां तक आ गया अब देखिए यहीं 210 रिपीट हो गया यहीं 120 रिपीट होगा तो अब क्या आ जाएगा 45, A का पावर बोलिए, 2, A B का पावर trap 45 के बादर रिपीट हो जाएगा, 10, A का पावर बोलिए, 1, B का पावर, 9, अरब B का पावर कितना हो जाएगा, 10, जहाए B का पावर 10 आएगा, समाप्त हो जाएगा, तो ऐसे नीकाला जाता है, शेली तो चोकलेट खाके जाईएगा बुलाईए जल्दी से गोविंदा को अच्छा फिर से खा लिजिए बुलिए बुलिए जल्दी से बुलाईए ना जल्दी से